Hello friends, Aaj hum रिव्यू करेंगे Allegra 120 mg tablet के बारे में। ये एक Anti allergic tablet है। इस tablet का यूज़ एलर्जी के प्रॉब्लम में किया जाता है। दोस्तों आगे बात करेंगे इस tablet के use, dose, side effects, benifits और इसे यूज़ करने से पहले हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, पूरी जानकारी मिलने वाली है दोस्तों इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप ना करें, लास्ट तक जरूर देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिले। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों Allegra 120 mg tablet इसे सनोफी कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। और बात करें इसके एमआरपी की तो इसका एमआरपी आपको मार्केट के अंदर दो सौ अठारह रुपये के करीब देखने को मिल जाता है। इस tablet के अंदर एक सॉल्ट होता है fexofenadine. दोस्तों Allegra 120 mg tablet allergic problem में इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। चलिए अब बात कर लेते हैं इस tablet को किन किन प्रॉब्लम में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। नंबर वन, इस tablet को हम एलर्जी की प्रॉब्लम में यूज़ कर सकते हैं। नंबर टू, दांत खाद हो तो उसमें भी इस tablet का हम यूज़ कर सकते हैं। खुजली हो अगर कहीं शरीर में तो भी हम इसका यूज़ आसानी से कर सकते हैं। आंखों में बार बार पानी आना या आंखों में रेडनेस हो जाना किसी इन्फेक्शन की वजह से, तो उस कंडीशन में भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। नंबर फाइव, फंगल इन्फेक्शन हो या कोई अन्य इन्फेक्शन हो उसमें भी हम इसका यूज़ कर सकते हैं। नंबर सिक्स, शरीर में छोटे छोटे दाने हो जाते हैं तो उसमें भी हम इसका यूज़ आसानी से कर सकते हैं। नंबर सेवन, बॉडी में किसी भी तरह की एलर्जी हो तो उस कंडीशन में भी हम इसका यूज़ आसानी से कर सकते हैं। नंबर एट, कोल्ड की प्रॉब्लम हो जैसे कि नाक से पानी बह रहा हो या नाक से पानी निकल रहा हो तो उस कंडीशन में भी हम इस tablet का यूज़ आसानी से कर सकते हैं और यह काफ़ी अच्छा रिजल्ट देता है। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो इस tablet को हम किस तरीके से डोज ले सकते हैं। बात करें इसकी डोज की तो इसका डोज दिन में एक बार रखा गया है। खाना खाने के बाद दिन में एक टाइम इस tablet का आप यूज़ करें। बाकी doctor अपने हिसाब से इस tablet का डोज लिखते हैं पेशेंट के कंडीशन के हिसाब से। अब बात कर लेते हैं इसके प्रिकॉशंस यानी सावधानियाँ। किडनी और लीवर वाले पेशेंट इस tablet का यूज़ ना करें। प्रेग्नेंट लेडी इस tablet को यूज़ करने से पहले एक बार अपने doctor से सलाह जरूर ले और कोई भी मेडिसिन को यूज़ करने से पहले एक बार उसकी एक्सपायरी जरूर चेक कर ले और ये tablet को यूज़ करने से पहले एक बार अपने doctor से सलाह जरूर ले। तो दोस्तों ये थे इसके कुछ प्रिकॉशंस। अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। तो दोस्तों इसमें कुछ साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन कभी कभार थोड़े बहुत साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि वॉमिटिंग, हेडेक, बॉडी पेन। तो दोस्तों अगर आपको ऐसे साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं तो कोई घबराने वाली बात नहीं, इस tablet का यूज़ ना करें और doctor से कंसल्ट करें। तो दोस्तों ये थे Allegra 120 mg tablet से रिलेटेड कुछ जानकारी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आज की जानकारी आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रही होगी। अगर हमारी वीडियो आपको हेल्पफुल लगी या आपके मन में कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हो। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें ताकि ये जानकारी किसी और के काम भी आ सके। तब तक के लिए मिलते हैं मेरे अगले वीडियो पे। Thanks for watching this video.